सम, ये क्या हरकत थी? आपको पता भी है मैं कितना शर्मिंदा हुई हूँ दोनों के सामने। वो क्या सोचते होंगे कि मेरे शोहर की नज़र में मेरी ये अहमियत है। कमरे में दाखिल होते ही वो वासिम के तासुरात जांचे बिना ही बोलना शुरू हो गई। वाशरूम में जाकर मुंह धोकर आओ। इसकी सारी बातों को नज़रअंदाज करते हुए सपाट लहजे में बोला। abeeha का मुंह हैरत से खुल गया। तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा? जाओ मुंह धोकर आओ। इसे अपनी जगह पर स्टिल खड़ा देखकर दहाड़ा, जिस पर वो जी जान से कांपी। क्यों, मैं क्यों मुंह धोकर आऊं? लेकिन फिर खुद को कंपोज करते हुए गुस्से से बोली, तुम ऐसे नहीं मानोगी। इसकी बात का जवाब देने की बजाय वो इसे एक झटके से कंधे पर उठाता वॉशरूम की तरफ बढ़ा था। वासिम, abeeha ने हाथ पैर चलाते हुए उतरने की कोशिश की। सम टम बर्तन धोने वाले भी, छोड़ो मुझे। इसकी कमर पर अपने नाजुक हाथों के मुक्के बरसाते बोली, जिसका इसने कोई ख़ास असर नहीं लिया और वॉशरूम में दाखिल होकर एक पाँव से दरवाज़ा बंद करते हुए इसे सीधा लाकर शावर के नीचे खड़ा करते हुए इसे ऑन किया, जिसकी पहली फुहार इन दोनों को मुकम्मल भिगो गई। आपका कहीं दिमाग वगैरह ख़राब तो नहीं हो गया? इसे खुद से अलग करने की कोशिश करती हुई गुस्से से बोली। हाँ, हो गया है मेरा दिमाग ख़राब। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इसे खुद को किस करने देने की और बदले में इसे किस करने की? इसका नाजुक चेहरा अपने हाथों में दबोचते हुए वो गुस्से से दहाड़ा। सम, abeeha इसकी बात सुनकर शद इसके वजीहा चेहरे की तरफ देखने लगी। वो बहन है। कितनी देर बाद जाकर वो कुछ बोलने के काबिल हुई थी। पहली बात, वो कोई तुम्हारी बहन वहन नहीं। सेकंड, मेरे अलावा तुम्हें ऐसे कोई छुए मुझे हरगिज़ पसंद नहीं। इसे दोनों बाजुओं से थाम कर मज़ीद इसे अपने करीब करते शिद्दत पसंदी से गोया हुआ। अगर तुम्हें ज़्यादा ही प्यार आता है या प्यार की तलब सताती है तो मैं तुम्हें चौबीस घंटे के लिए अवेलेबल हूँ। मुझे बोलो, हर लम्हा हर घड़ी तुम पर अपने प्यार की शिद्दतें निछावर करने के लिए तैयार हूँ। लेकिन आइंदा अगर तुमने ऐसी हरकत अंजाम दी तो सोच लेना ऐसा हाल करूँगा दोबारा किसी पर प्यार निछावर करने से पहले हज़ार बार सोचोगी। सम, वासिम के जुनून को देखते abeeha के मुंह से लफ्ज़ निकलने से इनकारी थे। खूबसूरत चेहरा खून छलकाने लगा, जबकि वजूद की कपकपाहट में वाज़ेह इजाफ़ा हुआ था। इसके चेहरे की उड़ी रंगत और खुले मुंह को देखते वासिम ने बहुत नरमी से इसके होंठों को लबों से छुआ। इन सब के दौरान पानी मुसलसल इन पर बरसता हुआ इन दोनों को भिगो रहा था, जिसका इन दोनों को ही होश नहीं था। सम, सांसों को आज़ादी मिलने पर abeeha ने इसे पीछे धकेल कर वहाँ से भागना चाहा। जब वासिम ने इसकी कलाई को थामते हुए दोबारा अपनी तरफ खींचा, abeeha सीधा इसके कुशीदा सीने से टकराई, जबकि गिरने के डर से इसके कंधों को दोनों हाथों से थामा। इसके सुर्ख होते चेहरे को देख वासिम के लब खुद ब खुद मुस्कुराए और वो खुद पर ज़ब्त खोते दोबारा इस पर झुकने लगा। जब abeeha ने इसके लबों पर हाथ रखते नफ़ी में सर हिलाया, मुसलसल खुद पर पानी गिरने की वजह से इसे सांस पहले ही रुक रुक कर आ रहा था। ऊपर से वासिम की जानलेवा कुर्बत को झेलना इसकी हिम्मत खुद के अंदर मफकूद पाती थी, जबकि इसकी हरकत पर वासिम के चेहरे के तासुरात एक बार फिर बदले थे। सम, मुझे सांस नहीं आ रहा। इससे पहले वासिम गुस्से में कुछ कहता, वो गहरा सांस लेने की कोशिश करती हुई बमुश्किल बोली, बिया क्या हुआ जान? abeeha के चेहरे के बदलते तासुरात और बंद होती सांसों का ख्याल करते हुए वासिम शाह ने फ़ौरन शावर बंद किया था, जबकि इसे खुद से लगाकर पीठ से हिलाने लगा, जिसका खातिर ख्वाह कोई असर ना होते देख इसके लबों पर झुकता अपनी सांसें इसके नाजुक वजूद में उतारने लगा। abeeha की बंद होती सांसों में दोबारा रवानी आई थी, जिसे महसूस करते पीछे होता इसे अपने सीने से लगा गया और साथ साथ इसकी बैक भी सहला रहा था। आखिर वो इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकता था? abeeha की इस वक्त जो हालत थी, इसे बहुत केयर और नरमी की ज़रूरत थी और वो आज अपने गुस्से में सब कुछ फरामोश किए कितनी बड़ी गलती कर गया था। अगर abeeha या फिर इसके बच्चे को कुछ हो जाता तो ये सोच इसके लिए सुहाने रुख थी। अब कैसा फील कर रही हो? थोड़ी देर बाद इसे खुद से अलग करके बहुत नरमी से गोया हुआ, जबकि इसे खुद के लिए यूं परेशान होते देखकर वो खूबसूरती से मुस्कुराई। बेहतर, लेकिन जवाब एक लफ्ज़ ही दिया, शुक्र, वरना अभी तुमसे पहले मेरी जान निकल जाती। इसे अपने सीने में भींचते हुए बहुत मोहब्बत से गोया हुआ। वासिम के बोले गए अल्फाज सुनकर abeeha ने हैरत से सर उठाकर इसके वजीहा चेहरे की तरफ देखा, लेकिन नीले नैनों में नजर आते जज्बात ने इसे दोबारा नजरें झुकाने पर मजबूर कर दिया था, जबकि इसे खुद से शर्माते देख वासिम के होंठों पर धीमी मुस्कुराहट आई। क्या हुआ? इसने थोड़ा सा झुकते इसके कान के करीब गंभीर सरगोशी की, साथ ही कान की लू पर अपने दहकते होंठ रब किए, जिससे abeeha के नाजुक वजूद ने एक झुरझुरी सी ली। कुछ कुछ भी तो नहीं, अटक अटक कर बोली। सच में क्या? वासिम ने झुककर इसके सुरख रुखसारों को छुआ। जी। इसके भीगे नरम होंठों के साथ दाढ़ी मूछों के चुभते कसमसाते लम्स पर बामुश्किल ही बोल पाई, जबकि इसकी बोलती बंद होते देख वो नरमी से मुस्कुराया। फिर हाथ बढ़ाकर इसके भीगे वजूद को नरमी से दुपट्टे की कैद से आज़ाद करवाया। वासिम, abeeha ने तड़प कर इसके हाथों को थामा। वासिम ने नज़रें उठाकर इसकी आंखों में देखा, बस फिर कुछ कहने की ज़रूरत नहीं पड़ी। abeeha के हाथ खुद ब खुद पीछे हो गए। कमर पर बंधी डोरियां को खोलते, कंधे से शर्ट सरकाते, वहां झुकते नरमी से लबों से छुआ।
abeeha ने अपना तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए इसके कंधों को थामा और धड़कते दिल से आंखें बंद कर गई। वासिम ने चंद पल इसे महसूस करने के बाद इसका रुख बदला और इसकी पुश्त सीने से लगाते हुए कमर पर पकड़ मजबूत की और पीछे गर्दन में झुककर शिद्दतें निछावर करने लगा। आज वासिम के लम्स में हल्की शिद्दत के साथ अलग सी नरमी का तासुर था और वो इसे बहुत नरमी और एहतियात के साथ छू रहा था, जैसे कोई कांच की गुड़िया जिसे महसूस करके इसके लब खुद ब खुद मुस्कुराहट में ढले। वासिम ने दोनों हाथ इसके कंधों पर रखते हुए शर्ट नीचे की तरफ सरकाई, जो इसके बाजुओं से फिसलती इसके रेशमी बदन से सिरकती चली गई। abeeha ने शर्म से सुर्ख पड़ते अपनी आंखें सख्ती से बंद की। वासिम ने इसका रुख अपनी तरफ किया, फिर इसकी बंद आंखों को देखते मुस्कुराकर होंठों से छूता इसके गिर्द टावल लपेट कर गोद में उठाते कदम बाहर की तरफ बढ़ाए। abeeha ने बाजू इसके गले में बांधते सुर्ख चेहरा इसकी गर्दन में छुपाया। वाशरूम से निकलकर वासिम सीधा ड्रेसिंग रूम में आया था और इसे एक तरफ खड़ा करते हुए वार्डरोब से एक शॉपिंग बैग निकाला और फिर पलटकर इसकी तरफ देखा जो अब तक नज़रें झुकाए खड़ी थी। दोनों के दरमियान का फासला समेट कर वो इसके करीब आकर खड़ा हुआ। अभी वासिम ने इसकी तरफ अपना एक हाथ बढ़ाया ही था जब वो फुदक कर पीछे हुई। ये आप क्या कर रही हैं? टावल को सख्ती से थामते हुए वो झिझकते हुए बोली। क्या कर रहा हूँ मैं? वो एक बार फिर इसके करीब होता मानी खेज़ लहजे में बोला। abeeha ने नज़र उठाकर इसकी तरफ देखा जो लू देती निगाहों से इसकी तरफ देख रहा था, अलबत्ता चेहरे से संजीदगी छलक रही थी। आप मुझे दे दें, मैं खुद चेंज कर लेती हूँ। इसके हाथ में बैग को देखते हुए वो नरमी से बोली, जबकि इसकी बेबाक निगाहों को देखते नज़रें एक बार फिर झुका ली थी। नहीं, आज मैं तुम्हें खुद तैयार करना चाहता हूँ। एक हाथ से इसे नरमी से थामते अपने करीब करता मोहब्बत से बोला, लेकिन अब आवाज़ ना आए। इसके होंठों पर उंगली रखकर खामोश करवाते हुए वो सरगोशी में बोलता नरमी से अपने करीब कर गया। abeeha के लिए तो शर्म से नज़रें उठाना मुश्किल हो गया, जबकि चेहरा अलग खून छलकाने लगा था। इसके नाजुक वजूद की दिलकशी, कपकपाहट, शर्म हया, तेज़ धड़कती धड़कनों का रक्स जिसकी दमक वासिम को अपने कानों तक सुनाई दे रही थी। वासिम के लिए खुद को कंट्रोल करना किसी इम्तिहान से कम नहीं था, लेकिन वो ज़ब्त का दामन थामते अपनी कार्रवाई मुकम्मल करता आराम से पीछे हो गया और एक भरपूर नज़र abeeha के नाजुक सरापे पर डाली, जो रॉयल ब्लू कलर के इस फैंसी ड्रेस में चांदी की तरह दमक रही थी।
नेट की खूबसूरत घुटनों से नीचे तक आती ओपन शर्ट, जिसका दरमियानी कट ऊपर पेटी के साथ शुरू होकर एंड तक जाता था और साथ नीचे घेरेदार प्लाजो, जिसके गले और दामन पर वाइट डायमंड का खूबसूरत काम किया गया था, जिसने इस ड्रेस की खूबसूरती में मज़ीद इजाफा किया था। ये ड्रेस खूबसूरत होने के साथ हल्का सा बोल्ड भी था, जिसमें abeeha का नाजुक पेट दरमियान में लगे कट की वजह से वाज़ेह हो रहा था। वासिम शाह ने abeeha के लिए स्पेशली खुद ऑर्डर करके ये अपनी पसंद से मंगवाया था वो, और इसकी तवक्को के ऐन मुताबिक abeeha इसमें क़यामत ढा रही थी कि चंद पल के लिए वासिम शाह खुद भी मबहूत होकर रह गया। फिर नफ़ी में सर हिलाते मुस्कुराकर इसका हाथ थाम कर बाहर लाते बेड पर बिठाया। बस दो मिनट में मैं भी चेंज करके आया और फिर जल्दी से ड्रेसिंग रूम में दोबारा बंद हो गया। abeeha ने मुस्कुराकर इसकी चौड़ी पुश्त को देखा, फिर उठकर खुद आईने के सामने आई। आईने में नजर आते अपने अक्स को देखते abeeha ने वासिम शाह की पसंद को सराहा और फिर इसके आज के रवैये को सोचते शर्म से सुर्ख पड़ती दोनों हाथ में चेहरा छुपा गई। तभी रॉयल ब्लू कलर का थ्री पीस सूट में वो नक्सक सा तैयार बाहर आया और इसे आईने के सामने खड़े होकर शर्माते देख धीरे से मुस्कुराया। वासिम चंद कदमों से दोनों के दरमियान का फासला समेटते हुए इसके करीब आते पुश्त से इसे अपने हसार में लिया, जिस पर वह कुछ होश में आई थी। नज़रें उठाए मिसिस इसकी कान की लू को लबों से छूते धीमी सरगोशी की। abeeha ने अपनी भारी होती पलकें उठाई और सामने आईने में देखा, जहां इन दोनों का अक्स एक साथ बहुत मुकम्मल और खूबसूरत लग रहा था, जिसे देखकर abeeha के चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट आई थी, लेकिन साथ में इसकी कुर्बत को महसूस करके शर्म से सुर्ख भी हुई। Mrs for me you are precious pearl of life, I can't express my feelings. इस शर्मो हया के पैकर को देखते गंभीरता से बोलता अचानक रुक गया। शायद अपने एहसासात बयान करने के लिए इसे अल्फाज नहीं मिल रही थी, जबकि इसके लफ्ज़ों को महसूस करते abeeha ने हैरत से पलटकर इसकी तरफ देखा, जो थोड़ा शशोपंज का शिकार नज़र आ रहा था। लेकिन abeeha के लिए तो इसके बोले गए ये दो जुमले भी ऐसे थे जैसे इन लफ्ज़ों में इसे पूरी कायनात मिल गई हो। abeeha इसे खुद को तकते देख वासिम ने कुछ कहना चाहा, जब abeeha ने सारी बातों को पसे पुश्त डालते हुए दोनों बाजू इसकी गर्दन में बांधे और थोड़ा ऊपर होकर घनी मूछों के नीचे इसको सुर्ख सफ़ेद लबों के साथ अपने नरम लब जोड़ दिए और मोहब्बत के साथ एक तवील बोसा देते पीछे होकर पेशानी इसकी कुशीदा पेशानी पर टिकाई।
Don't worry, I can understand you have to need to express anything because we are soulmates. बहुत मोहब्बत के साथ कहती इसकी दोनों आंखों को चूमा और फिर अपने लब इसकी ठोड़ी पर टिकाए, जिससे एक सरशारी सी वासिम शाह को अपनी रगोजा में दौड़ती महसूस हुई। साथ इसके बेबाक लम्स पर पता नहीं क्यों इसका चेहरा हल्का सा सुर्ख भी हो गया था। शायद इसलिए कि abeeha ने अपनी मोहब्बत का ऐसा वलहाना अमली इजहार पहली बार किया था। सम, आप ब्लश कर रही हैं। थोड़ी देर बाद इससे अलग होकर वासिम के सुर्ख चेहरे को देखते हुए abeeha ने कहका लगाया था, जिस पर वासिम ने खुद फ़ौरन खुद को कंपोज करते इसे घूरी से नवाजा, जिसका कम से कम फ़िलहाल abeeha पर कोई असर नहीं हुआ था। Oh you are so cute, मैं बता नहीं सकती मुझे इस वक्त आप पर कितना प्यार आ रहा है। इसके दोनों गालों को खींचते मुस्कुरा कर बोली, जिस पर वासिम ने गहरी निगाहों से इसके खूबसूरत चेहरे की तरफ देखा, फिर यकदम कमर से थामते हुए अपने करीब कर गया, जिससे abeeha की हंसी को फ़ौरन ब्रेक लगा। प्यार तो मुझे भी बहुत आ रहा है तुम पर, लेकिन अगर इस वक्त मैंने इसका अमली इजहार शुरू कर दिया तो मुझे डर है कहीं तुम वक्त से पहले अपने होश न खो दो। abeeha के नाक के साथ अपनी तीखी नाक रब करते हुए मानी खेजी से नज़रों से देखा, जबकि दोनों के चेहरे इस वक्त इतने करीब थे कि बोलते वक्त वासिम के लब abeeha के लबों से मिस हो रहे थे, जिससे एक बेचैनी सी इसके वजूद में सरायत करते इसकी सारी शोखी और शरारतों को अपने साथ बहा ले गई, जबकि इसके होंठ छलकाते चेहरे को देखते इस बार कहका लगाने की बारी वासिम की थी। abeeha ने मुबहत होकर इसके वजीहा चेहरे की तरफ देखा और दिल में माशाअल्लाह बोलते बाज़ाहिर मसनूई गुस्से का इजहार करते हुए घूरी से नवाजा। वासिम ने बहुत मोहब्बत से इसकी सुर्ख नाक को चूमते हुए हाथ पकड़कर आईने के सामने टेबल पर बिठाया और भीगे बाल खोलकर ड्रायर से सुखाते सुलझाकर इन्हें ऐसे ही खुला छोड़ दिया और फिर टेबल से ब्लू कलर की कांच की चूड़ियाँ उठाकर इसके नाजुक हाथों में पहनाने लगा, जबकि इन सब के दौरान abeeha बहुत मोहब्बत पाश नज़रों से इसके वजीहा चेहरे की तरफ देख रही थी। नज़र लगाने का इरादा है क्या मिसेस? वो निगाहें इसकी बड़ी बड़ी कलाइयों पर टिकाते लब दबाकर शरारत से गोया हुआ। abeeha ने सटपटाते हुए फ़ौरन नज़रों का जाविया बदला। वासिम ने ड्रेसिंग के ड्रॉर से एक ज्वेलरी बॉक्स निकाला, जिसमें एक बहुत प्यारा वाइट डायमंड का खूबसूरत सेट था, जो इस ब्लू ड्रेस के साथ मैचिंग करके इसने ही मंगवाया था। सम, हम कहाँ जा रही हैं? इसे ज्वेलरी निकालते देख सवाल किया। सरप्राइज़ है तुम्हारे लिए। इसके खूबसूरत चेहरे की तरफ देखते मुस्कुरा कर बोला।
फिर एक नज़र दोबारा इस सेट की तरफ देखा और साथ ड्रेसिंग पर पड़ी मेकअप की चीज़ों की तरफ। मेरी बीवी को इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं, वैसे भी मुझे मिलावट नहीं पसंद और ये तुम फिर कभी पहन लेना क्योंकि बाद में ये मेरे काम में रुकावट ही बनेगा। तरीफ़ी अंदाज में इसकी तरफ देखते हुए एंड में ज़ोमानी अंदाज में कहता, सेट वापस ड्रॉर में रखते चादर इसके गिर्द उड़ाते हुए हाथ थाम कर बाहर की जानिब बढ़ा, जबकि abeeha इसके साथ चलते ऐसे थी जैसे मट्टी का बुत, क्योंकि इसके सारे अल्फाज वासिम शाह के बेबाक जुमलों ने छीन लिए थे। सम कहाँ लेकर जा रही हैं? वासिम abeeha को बाजुओं में उठाए गांव के कच्चे पक्के रास्ते से गुजरकर अब पथरीले रास्ते पर चल रहा था, जिसके दोनों तरफ ऊंचे ऊंचे दरख्त थे। रात के अंधेरे में हर तरफ यहाँ सन्नाटा छाया हुआ था। ऐसे में फ़िज़ा में गूंजती वासिम की बारीक कदमों की आवाज़ अजीब सा इर्तिआश पैदा कर रही थी कि abeeha का मासूम सा दिल सीने में सहम सहम जा रहा था। सम मुझे कुछ बताएंगे? वासिम को अपनी बात का नोटिस ना लेते देख अब के वो चीखी थी, जिस पर वासिम ने एक पल के लिए रुककर इसे घूरा। क्यों गला फाड़ रही हो? आप मुझे बता क्यों नहीं रहे कि हम कहाँ जा रहे हैं? और हर दो मिनट बाद आप मुझे गोद में क्यों उठा लेती हैं? मैं कोई छोटी बच्ची हूँ क्या? इसकी बात पर वासिम के लब खूबसूरती से मुस्कुराए थे। तुम्हें कोई शक है? मेरे सामने तो बच्ची ही लगती हो, लिटिल बेबी गर्ल। वासिम ने एक बार फिर इसकी हाइट को निशाना बनाया था, जिस पर abeeha ने इसे घूरा। नीचे उतारे मुझे फ़ौरन। मुझे कहीं नहीं जाना आपके साथ, नाराज़गी से कहते हुए नीचे उतरने की कोशिश करने लगी, जबकि दूसरी तरफ वासिम जो अब चढ़ाई चढ़ रहा था, इसका पाँव थोड़ा डिसबैलेंस हुआ था, लेकिन वो खुद को संभाल गया। abeeha, वो गुस्से से चीखा। abeeha को अपनी गलती का एहसास हुआ, जबकि इसके गुस्से को देखते कुछ सहमी। सॉरी, फ़ौरन माजरत की, लेकिन इस बार इसने कोई जवाब देना ज़रूरी न समझा और चुपचाप ऊपर की तरफ बढ़ने लगा। वासिम के जवाब ना देने पर abeeha का दिल दुखा, जिस पर बमुश्किल ही इसने पलकों को झपकते हुए खुद को रोने से रोका। जब इसकी नज़र पीछे रास्ते पर पड़ी, जिसे देखते वो चंद पल के लिए सब भूलती इस खूबसूरत नज़ारे में खो गई, जहां ऊंचे नीचे रास्ते में मौजूद दरख्तों के दरमियान सब्ज़ार पर हज़ारों जुगनू रात के अंधेरे में अपने नूर से रोशनी फैला रहे थे।
जिन्हें देखकर चंद पल के लिए ऐसा गुमान होता था कि जैसे सितारे आसमान से उतरकर ज़मीन पर आ गए हों। वो लोग अपने ही गांव में मौजूद एक पहाड़ी पर मौजूद थे, जो कि शाह हवेली से बस चंद किलोमीटर की दूरी पर ही वाक़ थी। पहाड़ी की चोटी पर पहुंचते वासिम ने धीरे से इसे नीचे उतारा था, जहां एक तरफ खूबसूरत सा कैंप बना हुआ था, जिसके चारों तरफ वाइट पर्दों के साथ फेरी लाइट्स लगी हुई थी, जबकि इसके बिल्कुल सामने ही एक छोटा सा टेबल रखा था, जिस पर गुलाब की पत्तियों के साथ चारों अतराफ में दिए जल रखे थे और इनके दरमियान में एक खूबसूरत रेड वेलवेट का केक पड़ा था और इसके अलावा पहाड़ी की चारों तरफ हिफाजत के लिए लगी हुई ग्रिल को भी दीवों के साथ फेरी लाइट से सजाया गया था, जिसे देखकर abeeha खुश होने के साथ थोड़ा हैरान भी हुई थी। इसने पलटकर वासिम की तरफ देखा, जब वो इसका हाथ थामकर इस टेबल की तरफ बढ़ा और करीब पहुंचकर खुद एक कदम पीछे हो गया। abeeha ने केक पर लिखे हुए लफ्ज़ों को पढ़ा और फिर हैरान नज़रों से पलटकर वासिम की तरफ देखा। सम ये, जबकि हैरत और खुशी की ज़्यादती से लफ्ज़ इसके मुंह से निकलने से इनकारी थे। वासिम ने मुस्कुराकर सर हिलाया। abeeha ने पलटकर दोबारा लफ्ज़ों को पढ़ा, जिन्हें इस रेड वेलवेट केक पर वाइट क्रीम के साथ बहुत खूबसूरती से लिखा गया था। पेरेंट्स टू बी समबिया कंग्रेचुलेशंस। इस इसे पीछे से अपने हसार में लेकर मोहब्बत से सर पर बोसा दिया। खुशी की ज़्यादती से abeeha की आंखों में आंसू आ गए थे। इसने पलटकर अपना चेहरा वासिम के सीने में छुपाया और फूट फूट कर रोना शुरू कर दिया, जिस पर वो परेशान हुआ। हे जाना क्या हुआ? इसका चेहरा अपने दोनों हाथों में थामते फिक्रमंदी से गोया हुआ, जिस पर इसने नफ़ी में सर हिलाया। फिर रो क्यों रही हो? पता नहीं, बस रोना आ रहा है। अपनी फितरत के बरक्स आज इंतहाई मासूमियत से बोली। पागल। वासिम ने नफ़ी में सर हिलाते दोबारा इसे अपने सीने से लगाया। मुझे मुबारकबाद नहीं दोगी? चंद लम्हों बाद जब वो कुछ नॉर्मल हुई तो वासिम ने थोड़ा इसके कान के करीब झुकते नरम सरगोशी की, जिस पर abeeha ने अपना चेहरा उठाया। मतलब? वो क्या सुनना चाहता था? जानते बूझते अपनी उभर आने वाली मुस्कुराहट को रोककर सवालिया देखा। मतलब कि अकेली तुम ही माँ नहीं बनने जा रही, मैं भी बाप बनने जा रहा हूँ। तुम्हारा फ़र्ज़ है कि मुझे मुबारकबाद दो, बल्कि इसके साथ साथ तुम्हें मेरा शुक्रिया भी अदा करना चाहिए। शुक्रिया? वो किस लिए? वासिम की बात पर abeeha ने नासमझी से सवाल किया।
वो इसलिए मिसिस कि तुम्हें इस मुकाम तक पहुंचाने में सारी मेहनत तो मेरी ही लगी है। इसके कान की लू को दांतों से दबाते जानलेवा सरगोशी की, जिस पर abeeha पल में गुलाल हुई, जबकि इसके होंठ छलकाते चेहरे को देखते Wasim को बेसाख्ता ही इस पर प्यार आया था, जिसके चलते इसने abeeha के सुर्ख गालों को बारी बारी नरमी से छुआ। सम इसके कोट को अपनी मुट्ठियों में दबोचते वो गहरा सांस लेते इसे पुकार गई। जब इसकी मुश्किल आसान करते Wasim ने अपने जज्बात पर बंद बांधा और इसका रुख पलटकर पुश्त अपने सीने से लगाते टेबल पर रखी छुरी इसके हाथ में पकड़ाई, जिसका इशारा समझकर abeeha ने केक कट करते हुए एक छोटा सा पीस उठाया और Wasim के होंठों से लगाया, जिस पर इसने नफ़ी में सर हिलाते इसका हाथ थामकर abeeha के लबों के करीब करते खाने का इशारा किया, जिसने छोटी सी बाइट लेकर वो केक का टुकड़ा इसकी तरफ बढ़ाया। Wasim ने एक नज़र केक की तरफ जबकि दूसरी नज़र abeeha के होंठों की तरफ देखा, जिस पर क्रीम लगी हुई थी, और धीरे से इसके होंठों पर झुक आया। ये ज़्यादा मीठा था। नरमी से इसके निचले होंठ को अपने लबों में लेते सहलाते हुए बेबाकी से गोया हुआ। abeeha ने शर्म से सुर्ख पड़ते अपनी नज़रें झुकाई। कैसा लगा मेरा सरप्राइज़? इसकी बढ़ती हुई धड़कनों का ख्याल करते नरमी से सवाल किया। बहुत बहुत अच्छा, लेकिन एक बात है सम। और वो क्या? abeeha की बात पर Wasim ने सवालिया देखा। मुझे इससे कहीं ज़्यादा खुशी तब होती अगर हम ये सेलिब्रेशन अपनी फैमिली के साथ करते। मैं भी सबके दरमियान अपनी अपनी खुशी मनाना चाहता था, लेकिन फिर ज़र लोगों की वजह से नहीं किया। सम, वो जो बहुत ध्यान से इसकी बात सुन रही थी, इसके बाहर सेलिब्रेट करने के पीछे की वजह जानकर अफसोस से देखने लगी। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? मुझे हैरत हो रही है आपकी सोच पर। आखिर किस बात की सज़ा दे रहे हैं आप ज़रमीने को? जो कुछ भी हुआ या मामू जान ने किया, इसमें इसकी कितनी गलती थी। मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी आप ऐसी सोच के मालिक होंगे, किसी बेकसूर को यूं जलील करेंगे। बचपन से वो हम सब के साथ रही है और ये मत भूलें वो मूसा शाह की बेटी ही नहीं, ज़ारून शाह की बीवी भी है, जो आपका सगा भाई है। कम से कम इस रिश्ते का ही कुछ लिहाज कर लेती। इस मुश्किल वक्त में जब इसे हमारे सपोर्ट की ज़रूरत, कितनी आसानी से आपने नज़रें फेर ली। नहायत अफसोस से कहती abeeha ने इसे शर्मिंदा करना चाहा। हो गया तुम्हारा या कुछ और सुनाना भी बाकी है? abeeha के खामोश होते ही वो सर्द लहजे में बोला, दुनिया में रहम दिल सिर्फ दो ही तो लोग मौजूद हैं, एक तुम और दूसरा तुम्हारा भाई, जो दूसरों के दुख दर्द को समझते हैं। बाकी सब तो बेहिस है ना, जिनमें सरफरस्त सबसे ऊपर Wasim शाह का नाम आता है। इसे अपने हिसार से आज़ाद करते हुए तंजिया लहजे में गोया हुआ।
सम, मेरे कहने का वो मतलब नहीं था। मैं तो बस ये कहना चाह रही थी, आप सर के साथ अपना रवैया तुमने एक बार भी जानने की कोशिश की कि मैंने ऐसा क्यों किया, इसके पीछे वजह क्या थी? इसकी बात पूरी होने से पहले वो गुस्से से चीखा, जिस पर abeeha सहम कर इससे दूर हुई। अभी चंद दिन पहले इसने अपना बच्चा खोया है, ऊपर से इसके बाप की हकीकत। ऐसे हालात में अगर मैं अपनी खुशियाँ मनाता तब इसके दिल में बात ना आती, इसे अपनी कम मायगी का एहसास होता, इसका दिल ना दुखे, इसी वजह से मैं तुम्हें यहाँ लेकर आया। लेकिन अब मुझे लग रहा है जैसे मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी। गुस्से से कहते हुए वो अपना रुख पलट चुका था, जबकि abeeha ज़र के बच्चे खो देने वाली बात जानकर अभी तक शत नज़रों से इसकी पुश्त को देख रही थी। साथ ही इसकी आंखों से आंसू मोतिये की सूरत टूटकर बहने शुरू हो गए थे। वो अंदाज़ा लगा सकती थी कि इस वक्त वो किस तकलीफ़ में हो सकती थी। इसे Wasim अपनी जगह बिल्कुल ठीक था, तभी भाग कर वो इसकी पुश्त का हिस्सा बनी थी। I am sorry, मुझे नहीं पता था इस दिन आपने ज़र के साथ जैसा बिहेव किया था, मुझे अच्छा नहीं लगा। मुझे लगा आप मामू जान की वजह से इसे अपनी खुशियों में शामिल नहीं करना चाहती, बस इसीलिए बोला। प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें। इसकी चौड़ी पुश्त पर पेशानी टिकाकर नम लहजे में गोया हुई, जिस पर वो कुछ नरम पड़ा था। इस दिन बस वक्ती गुस्सा था मेरा, वरना मैं इतना भी कोई जालिम नहीं जो किसी बेकसूर को बिला वजह सज़ा दूं। इसके रोने पर वो पलट कर दोबारा अपने हसार में लेता स्पाट लहजे में बोला, नहीं मेरे सम तो बहुत अच्छे हैं, बहुत नरम दिल और सबका ख्याल करने वाले, बस मैं ही आपको समझ न सकी। इसका चेहरा दोनों हाथों में बहुत मोहब्बत से लिए गोया हुई। मक्खन लगा रही हो। Wasim ने इसके गिर्द अपनी पकड़ मजबूत करते आईब्रो उचकाई, जिस पर इसने लब दांतों तले दबाकर उभरने वाली मुस्कुराहट को रोकते नफ़ी में सर हिलाया। Wasim ने इसके होंठों में छुपी मुस्कुराहट को देखते इसे घूरा। सब मुझे एक बात बताएं, जब आपको ज़रमीने की इतनी फ़िक्र है तो क्यों क्या हो जाता है अगर आप दो बोल इसे तसल्ली के भी बोल देते। और आज ताशे लोगों के सामने भी आपका बिहेवियर बहुत रूड था। पहली बात, मुझे एवी फजूल में दिखावा करना नहीं आता। सेकंड, मेरी वाइफ को मेरे बगैर कोई छुए मुझे ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं। सम इसके दो टोक अंदाज पर abeeha ने गुस्से से इसकी तरफ देखा।
लेकिन फिर नफ़ी में सर हिलाते मुस्कुराई। क्या चीज़ है आप? बस ऐसा ही हूँ मैं। दूसरी तरफ लापरवाही अरूज पर थी। वासिम इसे लेकर कैंप के अंदर आया, जो तकरीबन काफ़ी बड़ा था और इसके दरमियान में छोटा मगर खूबसूरत बेड रखा गया था, जिस पर सफ़ेद चादर बिछी हुई थी और इसे मुकम्मल गुलाब की पत्तियों से सजाया गया था, जिसे देखकर abeeha की नाजुक हथेलियाँ पसीने से भीगी और वो जो वासिम के आगे चल रही थी, यह सब देखते बदहवासी में इसका पाँव डिसबैलेंस हुआ और इससे पहले वो ज़मीन पर गिरती वासिम ने फ़ौरन इसे हसार में लिया। तुम देखकर नहीं चल सकती, अभी गिर जाती तो? इसकी लापरवाही पर वो इंतहाई गुस्से से बोला। abeeha ने चौंक कर इसकी तरफ देखा। पहले तो वो ऐसा बिहेव नहीं करता था, लेकिन आज तो छोटी छोटी बात पर इसे पॉजेसिव होते देख इसका नन्हा सा दिल सहम रहा था। क्या हो गया सम, मैंने जानबूझकर तो नहीं किया। इसकी ज़रूरत से ज़्यादा रिएक्ट करने पर वो शिकायती नज़रों से देखने लगी। वासिम को अपने लहजे का एहसास हुआ। इसने अपनी सुरख आंखें बंद कर कर दोबारा खोली और साथ ही गहरा सांस लेकर खुद को पुरसुकून करते इसका हाथ थाम कर बहुत नरमी से इसे बेड पर बिठाया और खुद घुटनों के बल इसके कदमों में बैठा। वासिम abeeha फ़ौरन झिझक कर उठती इसे उठाने की कोशिश करने लगी। बैठ जाए मिसिस। मुस्कुराकर इसका हाथ थामते इसे दोबारा बिठाया और अपना सर इसकी गोद में रखते बोलना शुरू किया। तुम्हें पता है abeeha, जब चाचू और आनी की डेथ हुई थी तब मैं बहुत छोटा था, लेकिन इस वक्त ज़ारिब की जो हालत थी इसे देखकर मैं बहुत डर गया था और वो डर इस कदर हावी था मेरे दिमाग पर कि मुझे रात को नींद तक नहीं आ रही थी और मैं अपने कमरे में सोने की बजाय मामा के रूम में चला गया और इनसे वादा लिया कि वो मुझे कभी छोड़कर नहीं जाएंगी, जैसे चाचू आनी तुम दोनों को छोड़कर चले गए थे। और इन्होंने बहुत मोहब्बत के साथ मुझसे वादा किया और मैं पुरसुकून होते वही इनके पास सो गया, ये सोचकर कि मैं इनके करीब रहूँगा तो वो मुझे छोड़कर नहीं जाएंगी। बच्चा था ना, इसलिए सोच भी वैसी ही नादान थी। abeeha को लगा जैसे वो मुस्कुराया, लेकिन वो देख नहीं पाई क्योंकि वासिम ने अपना चेहरा इसकी गोद में छुपाया हुआ था। लेकिन पता है इसके बाद क्या हुआ? बात करते करते इसने अपना चेहरा उठाया, जिस पर इसके अंदर का कुर्ब वाज़ेह अपनी झलक दिखा रहा था। जब मेरी आंख खुली तो मामा कहीं नहीं थी। वासिम की आंखें छलकी। abeeha ने इसका चेहरा थाम कर आंसू साफ करते नफ़ी में सर हिलाया। तुम सोच भी नहीं सकती मैंने वो वक्त कैसे गुजारा, यहाँ तक कि घर वालों से बात तक करना बंद कर दी थी।
क्योंकि इन्होंने मेरी मामा की जगह किसी और औरत को दे दी थी। वासिम के लहजे में दर्द ही दर्द हलकोरे ले रहा था, जिसे महसूस करके abeeha के खुद के आंसू पर भी काबू न रहा। और इसके बाद तुम मेरी ज़िंदगी में आई। अपने अंदर का दर्द, अपनी तकलीफ़ तुम पर गुस्से की सूरत मैं निकालता था ताकि तुम खुद से, तुम्हें खुद से दूर रख सकूं। लेकिन पता नहीं तुम में कौन सी कशिश थी जो मुझे तुम्हारी तरफ खींचती थी। शायद इस वजह से कि तुम शक्ल सूरत के साथ अंदाज़ अतवार में भी बिल्कुल मामा जैसी थी, इसलिए चाहकर भी मैं तुम पर सख्ती नहीं कर पाया और तुम्हारे करीब होता चला गया। और इस दिन तुम्हारे अचानक गायब हो जाने पर मुझे लगा मैंने तुम्हें भी मामा की तरह हमेशा के लिए खो दिया। मुझे लगा जैसे मेरे जीने की आखिरी वजह भी ख़त्म हो गई। इस वक्त मेरी क्या कैफियत थी मैं कभी भी लफ्ज़ों में बयान नहीं कर पाऊँगा। बात करते हुए वासिम ने अपनी आंखें abeeha के सुनहरी कांच पर टिका रखी थी, जिससे आंसू तवातर से बह रही थी, जबकि इस दौरान वो दोनों इतने करीब थे कि बोलते हुए वासिम के लब abeeha के पेट से मिस हो रहे थे। लेकिन इस बार मेरे रब ने मुझे खाली हाथ नहीं लौटाया, बल्कि तुम्हारे साथ साथ बरसों पहले मांगी गई मेरी दुआओं को कबूलियत का शरफ बख्शते हुए मेरी मामा को भी मेरे पास वापस भेज दिया और इसके साथ साथ अपनी रहमत मुझ पर वसी करते मुझे औलाद जैसी नेमत से भी नवाजा। थोड़ा और करीब होते इसके पेट को मोहब्बत से चूमा, जैसे अपनी औलाद को महसूस करना चाहता हो। abeeha ने इसके दहकते लम्स को महसूस करते हुए जुरजुरी सी ली, जिसके लिए मैं जितना अपने रब का शुक्र अदा करूँ इतना ही कम है। लेकिन इस खुशी के साथ एक डर है जो मेरे दिल में कुंडली मार कर बैठा है कि कहीं वो मुझे इस खुशी से नवाज कर दोबारा वापस ना ले ले, जैसे ज़र और ज़रून के साथ हुआ। अब के परेशान होते दोबारा इसके चेहरे की तरफ देखा। बस इसी वजह से तुम्हारा ख्याल रखने की कोशिश कर रहा हूँ। जानता हूँ कभी कभी ओवर रिएक्ट कर जाता हूँ, बट क्या करूँ, मेरी नेचर ही ऐसी है, इसका मैं चाहकर भी कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि क्योंकि आप बस ऐसे ही हैं और मुझे आपके साथ ऐसे ही गुजारा करना पड़ेगा। abeeha इसका जुमला उचकते मुस्कुराकर नरूठेपन से बोली थी, जिस पर वासिम ने कहका लगाया और इसके सर के पीछे हाथ रखते खुद पर झुकाकर इसके लबों को प्यार से चूमा। abeeha पल में गुलनार हुई। वासिम जैसे इस खूबसूरत मंजर में खो गया सम, जबकि इसे यूं खुद को टिकटिकी बांध कर देखते देख abeeha ने जैसे उसे होश में लाना चाहा। वासिम ने नज़रें इसके चेहरे से हटाकर इसके नाजुक वजूद पर टिकाई।
और इसकी ओढ़ी हुई चादर को उतार कर एक साइड पर रखते हुए उठकर इसके करीब हुआ, जिससे घबरा कर abeeha यूँ बैठे बैठे ही पीछे बेड पर लेट गई। Wasim ने इसकी दोनों तरफ बाजू टिकाते हुए इसकी झुकी पलकों को देखा और फिर झुककर बहुत नरमी से छूते हुए अपनी दहकते लब इसके सुर्ख रुखसार पर रखी, जिस पर abeeha ने गहरा सांस लेते इसके पहने हुए कोट को जकड़ा, जबकि एक बार फिर इसे अपनी साँसें बंद होती महसूस हुई, जिसे Wasim ने भी महसूस कर लिया। बिया सांस लो, इसका चेहरा नरमी से थपथपाते हुए बोला। abeeha ने गहरा सांस खींचा, लेकिन कामयाब ना होते देख नम आंखों से इसकी तरफ देखने लगी। जब कोई रास्ता नज़र न आते देख Wasim इस पर झुका और अपनी सांसों से इसकी उखड़ती सांसें संवारने लगा। चंद पल यूं ही अमल करने के बाद जब इसे लगा कि abeeha अब सांस ले रही है तो धीरे से पीछे होते इसके चेहरे की तरफ देखा, जो अब गहरे सांस लेती आंखें बंद करके पड़ी हुई थी। अगर तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है तो हम घर चलते हैं, इतना कहते वो पीछे होने लगा। जब abeeha ने अपने बाजू इसके गर्दन में बांधते नफ़ी में सर हिलाया। मैं ठीक हूँ, सुर्ख चेहरे के साथ बहुत धीमे लहजे में बोली। Wasim के चेहरे पर हसीन मुस्कुराहट बिखरी। सोच लो, मेरे करीब आने पर हर दो मिनट बाद तुम्हारी सांसें बंद हो रही हैं, ऐसे में मेरे लम्स की शिद्दतों को कैसे बर्दाश्त करोगी? इसके बेबाक सवाल पर abeeha का चेहरा खून छलकाने लगा, लेकिन फिर खुद को कंपोज करते अपनी सुर्ख नज़रें उठाकर इसकी आंखों में देखा, जिसमें इसकी कुर्बत की खुमारी के साथ शरारत भी नाच रही थी। चले मेरी तो हालत ही ऐसी है, लेकिन आपका अपने बारे में क्या ख्याल है, जो मेरी एक किस पर लड़कियों की तरह शर्मा रही थी। abeeha ने भी इसकी दुखती रग पर हाथ रखा, जिस पर Wasim पहले तो सटपटाया, लेकिन बाद में कुछ सोचकर मानी हेजी से मुस्कुराया। अभी मैं तुम्हें बताता हूँ शर्माना क्या होता है। अपना कोट उतार कर एक तरफ फेंकते हुए यकदम झुका था और एक शिद्दत भरी जसारत इसकी धड़कनों के मुकाम पर अंजाम देते इसकी धड़कनों को अपने कब्ज़े में किया, जिससे abeeha की चलती हुई सांसें एक बार फिर रुकी, जबकि इसकी हरकत पर वो सर से लेकर पाँव के नाखून तक सुर्ख पड़ गई थी। सम abeeha को जब अपनी बर्दाश्त की हद ख़त्म होती महसूस हुई तो नम लहजे में इल्तिजाइया पुकार गई। क्या हुआ? बस इतनी ही हिम्मत थी।
इसकी फूलती सांसों और नम आंखों पर चोट करते वो इस्तिज़ाइया बोला। abeeha ने आंखों में शिकवा भरकर इसकी तरफ देखा, जिसे Wasim ने मोहब्बत से बारी बारी चूमते नरमी से इसकी सांसों पर कब्ज़ा जमाया और बहुत चाहत और तवज्जो से इसे महसूस करते अपनी शख्सियत का तिलिस्म जगाने लगा, जबकि इसके नरम लम्स पर मदहोश होते abeeha ने अपनी आंखें नरमी से बंद करते इसकी पुश्त को दोनों हाथों से थामा। जब वो इसके निचले लब को नरमी से छूते हुए गर्दन और फिर इसकी धड़कनों को नरमी से महसूस करते नाजुक सरापे के हसीन हदहाल को नरमी से छूते हुए पेट की तरफ आया और इसकी शर्ट को एक तरफ खिसकाते नरमी से वहाँ बोसे देने लगा। इसके नरम मदहोश करते और कुछ कुछ कसमसाते लम्स पर वो बिन आब की मछली की तरह तड़पने लगी। Wasim abeeha ने तड़प कर इसे पीछे हटाना चाहा, लेकिन वो इसके नरम वजूद के लम्स में खोया इसकी रोक टोक को नज़रअंदाज करते हुए बहुत जल्द इसके और अपने दरमियान पर्दों को गिराता इन दोनों की जान एक कर गया। लेकिन एक बात थी जो abeeha ने इसके लम्स में मदहोश होने से पहले शिद्दत से महसूस की, और वो थी Wasim Shah की नरमी और एहतियात। जिस जिस अंदाज से आज वो इसे छू रहा था, abeeha को अपनी किस्मत पर रश्क करने पर मजबूर कर गया।